माइनेरेटी डिपार्टमेंट जो चलता है कलेक्टर आफिस से तो जितनी भी इसकी मा आती है उसकी तो वो लोगों तक कौशरी नहीं हमने कहा है कि इसमें आप आवेर्नेस करिए औरंगा मद में विकास की बात करो जादी वादी मुद्धों की बात मत करो अगाडी गवर्मे और यह नहीं हम डारे उसके खिलाब में है औरंगाबाद का विकास खतम होगा है पानी समय पे नहीं है पानी आरा तो गंदा पानी आता है डैनी जगा-जगा चोकब है रास्ते पे गड़े हैं और हम विकास के लिए काम कर रहे हैं महराट वड़ा सते के ओपर हमारे हमाच पर जो यह अथर भई और जो है मुझफर भई इनका अब जाए हैं मुझा पास नहीं है तो इसा नहीं चलेगा लोगों को फाइदा होना चाहिए जिद्व पर्षत की डिपूड़ेशन पर 59 योजना है जो राज्य शासन और केंद्र शासन से संब्धित है और योजना का जो उसका डिटेल चार्ज है वहाँ पर रहनाच है और संब्धिया एंजियो से या जिस पार्टी के जो भी लूब रहते हैं उनको भी इसकी मालूम जाता है और भोस्ता पैसा आखिर मोंट में वो योजना का सई माहिती लिए बज़े से पैसा संब्धार को वापस सब्धार है हमारी आप से रिक्रेस है कि वहाँ स्टाब दी जिए और यह जो पैसा आ रहा है यह लोगों को मानूमात में इस तो हो गई है वैस्ट करने के ल कि अब यह सामने चोगरी साब है अब है अब यह जो जो पर आप दो किस ट्रेंट हो गिया रहा है तो में इस देखिंगे वाइव पचास साग्त कि लो कमी है तो नहीं करते है भाद आप अवारा क्याया विया तो पल्यो नहीं कि अब्लाव में देखिंगारे अब यह जो में वियां यह जो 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 कि अ आज आपने जो फिर में निवेदन दिया है तो उसके बारे में ये बताईए कि उसमें किस तरह से आपने उले किया है वो पुरा कम को डिटेल से बताईए माइनरेटी डिपार्टमेंट जो चलता है कलेक्टर आफिस से तो जितनी भी इसकी माती है उसकी तो वो लोगों तक पाउचरी नहीं हमने कहा है कि इसमें आप अवेर्नेस करिए और अफिस में जो है तो लोग कम है तो आफिस में लोग बढ़ाईए ज्यादा से ज्यादा और यहां नहीं पूरे महनाट वाले में जहां जहां पर भी माइनरेटी माइनरेटी डिपार्टमेंट है उसके अंदर जो है तो लोग बढ़ाना चाहिए और उसमें आवेर्नेस करना चाहिए जितनी इसकी माती वो लोगों तक पहुश्ती नहीं तो ज्यादा से ज्यादा जो हो सकता वो इसमें करेंगे अभी हाली के कुछ दिनों में हमारे पालक मंत्री सुबाज देशाई औरंगाबाद के दोरे पर आए हुए थे और उन्होंने भी कहा कि औरंगाबाद संभाजी नगर नाम चेंज करने के ऊपर उन्होंने बहुत बड़ा एलान किया यह मौका बहुत अच्छा है इसके उपर आप क्या कहें ने वह तो बहुत तीस साल से कोशिश कर रहे है तो वह उनका एक स्टैंड है और हमारा कांग्रेस पार्टी का एक स्टैंड है कि हमको विरोध है उसका संभाजी नगर कूट और माइनरेटी डिपार्टमेंट की दरफ से तो मै तोटली विरोध करता हूं उसको लेकिन आपकी पार्टी और शूसेना पार्टी अभी तो उनका दोनों का यह है यूटी है ने अगाडी सरकार में वह उपर लेवल पर क्या है लेकिन संगटना लेवल पर हमारी तरफ से कल नानभ होने भी कहा है कि जो है तो औरंगा मद में विकास की बात करो ज्यातिवादी मुद्दों की बात मत करो अगाडी गवर्मेंट ने विकास करना चाहिए ना के ज्यातिवादी मुद्दों के ओपर भैस करना चाहिए हमारा उसके ओपर कुछ ज्यातिवादी और नाम बदलने की हम कोई राजनीती नहीं करते यह राजनी अकेले लड़ेगी यह किसी के साथ गड़ नहीं हमारे तो कल हमारे मारश्ट अद्देख शाहिद थे उन्होंने तो अकेले लड़ने को कहा है और हम जो है तो कार्पोरेशन अकेले लड़ेंगे आप 10 साल नगर से वक रह चुके है और अवरंगाबाद की हालात कैसी है रोड क का मसला है पीने के पानी का मसला है अल्ब संक्या का लोगों का मसला है सब मसले है आप बहुत भी जानते है आप पार्टी के तरफ से क्या कहना चाहेंगे आज आपने जो निवेदन दिया है वह किस लिए दिया है वह पुरा हमको याने डिटेल से बताई है आज कलेक्टर आ बागी के विसुब पडिल साथ और बागी दुसरे साथी जो है इस सब ने मिलके माइनरेटी की जो योजना स्टेट गोर्मेंट के और संडर गोर्मेंट जो योजना निकाली अल्प संकिन के लिए वो तकरीबन 69 योजना है वो 69 योजने का जो बजड है वो आता है और वो समय पे खर्चा होना चाहिए मगर कलेक्टर आफिस के अंदर एक ही स्टाफ है और माइन डेटिस की मालुमाद देने वाला कोई नहीं है मालुमाद देने का एक बोर्ड नहीं रखा हुआ है और उसके ओपर यह पैसा वक्त पहर्चा नहीं होता है और लोगों कि इसकी मालुमाद नहीं होती उसकी वजह से पैसा यह आएंट ़ेम पे वापस अकसर पैसा वापश चल जाता है ये पैसा वापस ना जाए, सरकार ने जो योजना निकाली है, अलप संकें के लिए उन तक ये पैसा पहुँचे और इसका लाब मिले, इसके लिए वहाँ पर स्टाफ में इजाफा करना चाहिए, वो योजना को जो है अवरनेस पैदा करने के लिए, एंजियो स्कूल पार्ट है, उन्होंने कालेक्टर साब ने बताये के इसके पर फौद जल्दी से गौर करके बहुत जल्दी से इस पर अमल बजाओनी की जाएंगी, आप आने वाले महानगर पालिगा के इलेक्शन किस मुद्दे पर लड़ेंगे, विकास मुद्दा है और हकीकत में विकास, क्योंक इतनी बुरी हालत है कि इसका विकास के बुनियाद पर हम लड़ेंगे, और जब पहली जो महानगर पाली का बने थी 1988 में 17 इपरेल को 2000 तक हम जब तक थे, और उसके कुछ बात, अभी यह हाल है कि और अरंगबाद का विकास खतम होगा है, पानी समय पे नहीं है, पानी आ र अधर भई और जो है मुझफर भई इनका बहुत जोर से यूद कॉंग्रेस का काम चल रहा है, और उन्होंने जो है माइनरेटी का काम और इन्शाला आने वाले वक्त के अंदर बहुत जादे औरंगबाद में डिवलिपमेंट होगा, और माइनरेटी की मसाइल बहुत अच् अधर भी कॉंग्रेस का होगा, हम यह आपको ग्यारेंटी के साथ बता सकते हैं कि 88 से लेके आज तक भी जो है कार पोजिशन ही जिस तरह से महारस्टा में सरकार बनाने के अंदर जो शामिल है बगर कॉंग्रेस के किसी की भी सरकार नी बन सकते, तो महान अगर पाली क्या के अंदर कॉंग्रेस का बहुत बड़ा रोल रहेगा और ओही मेर बनाएगा और इंशाल्ला उसी का मेर बनेगा मोसी नेमत मेरा नाम है मैं माजी नगर सेवक हूँ, जनल सेक्रेटरी महारस्टा परदेश कॉंग्रेस कमिट्री अलप संकेक मिभाग